भारत के 22वें विधि आयोग की बैठक दिल्ली में आयोजित हुई और आयोग के मुख्यालय में हुई इस बैठक में तीन बड़े मुद्दों पर चर्चा हुई। हालांकि एक राष्ट्र एक चुनाव इस मुद्दे पर संक्षिप्त चर्चा हुई, जिस पर यह तय किया गया कि सभी सदस्यों से इसके रिपोर्ट के ड्राफ्ट पर फाइनल मुहर लगाने के बाद इसे जल्दी ही केंद्र सरकार को सौंप दिया जाएगा। दूसरा बड़ा मुद्दा यह था कि पॉक्सो एक्ट के तहत क्या आपसी सहमति से संबंध बनाने की उम्र को 18 साल से घटाकर 16 साल किया जा सकता है। अगर ऐसा मुमकिन है तो किस सर्कमस्टांसेज में मुमकिन है, उसका क्या असर होगा, उसके पक्ष में और विपक्ष में क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, दलीलें दी जा सकती हैं, उस पर आयोग अपनी रिपोर्ट तैयार कर चुका है। आयोग के सूत्रों का कहना है कि अगले एक दो दिनों में वो रिपोर्ट सरकार को सौंप दी जाएगी, जिसका फाइनल ड्राफ्ट तैयार है, सभी लोगों पर सहमति बन चुकी है और रिपोर्ट तय करने के पहले जिन जिन पक्षकारों से बातचीत की जानी है उनसे बातचीत कर ली गई है। लिहाजा अब ये रिपोर्ट अपने फाइनल स्टेज पर है, जिसे किसी भी समय अब सरकार को दिया जाएगा। सरकार का मतलब यहाँ केंद्रीय विधि और न्याय मंत्रालय से है, जिसे ये रिपोर्ट सौंपी जानी है। तीसरा बड़ा मसला ये था कि ई एफआईआर को लेकर क्या गाइडलाइन बनाई जा सकती है, यानी इलेक्ट्रॉनिकली ईमेल पर एफआईआर दर्ज कराने को लेकर, यानी जो लोग थानों के चक्कर लगाते हैं, जिनमें उनको कई बार एफआईआर दर्ज कराने के लिए बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे में क्या वो अपनी शिकायत ईमेल के जरिए इलेक्ट्रॉनिकली पुलिस प्रशासन को दे सकते हैं या किसी भी जांच एजेंसी को दे सकते हैं। अगर वो दे सकते हैं तो उसके नियम कायदे क्या होंगे, कितने दिनों में उसे एफआईआर में तब्दील किया जाएगा, उससे पहले कैसे जांच होगी, क्या किया जाएगा। क्योंकि सबसे बड़ी चीज तो ये है कि अभी तक डेली डायरी में सबसे पहले एंट्री होती है, यानी लिखित शिकायत दर्ज कराई जाती है, उसके बाद पुलिस जांच करती है और अपनी तरफ से तसल्ली होने के बाद फिर वो एफआईआर दर्ज करती है। 80% मामले तो यूं ही डेली डायरी में एंट्री करने के बाद छाप लगाकर वो शिकायतकर्ता को दे देते हैं, जिसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं होती, सिर्फ ये कि हम पुलिस के पास गए थे, हमने हमने शिकायत दर्ज कराई है। तो इस पर विधि आयोग अपनी रिपोर्ट देगा। अगली मीटिंग होगी तब उसमें यह तय किया जाएगा कि एक राष्ट्र एक चुनाव को लेकर जो लगभग ड्राफ्ट तैयार है उस पर आगे क्या एक्शन लिया जाए। आयोग के सूत्रों का कहना है कि रिपोर्ट लगभग तैयार है, क्योंकि सारे पक्षकारों के साथ इसमें बातचीत कर ली गई है और सभी राजनीतिक पार्टियों से, सामाजिक संगठनों से, अन्य पक्ष हितधारकों से भी इसमें बात कर ली गई है। इसके पक्ष और विपक्ष में लोगों ने अपनी अपनी बात कही है। इसके साथ ही आयोग के सूत्रों का कहना है कि इससे पहले 21वें विधि आयोग में, जिसमें जस्टिस बी एस चौहान की अगुवाई में विधि आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी थी, उस आयोग में कहा था कि अभी की स्थिति में एक राष्ट्र एक चुनाव नहीं लाया जा सकता, उसकी जरूरत इसलिए नहीं है, और उसकी जरूरत से इनकार इसलिए किया गया कि एक तो राजनीतिक दलों में बहुत सारा मतभेद था, दूसरा ये कि इसके पहले संविधान में संशोधन करने की जरूरत पड़ेगी। कम से कम 5 ऐसे संवैधानिक प्रावधान हैं जिसमें संविधान में न केवल संशोधन करने की, यानी अनुच्छेद पचासी और अन्य प्रावधानों में एक सौ बहत्तर उसमें जरूरत पड़ेगी, इसके अलावा जनप्रतिनिधित्व कानून में भी संशोधन करने की जरूरत है, जिसमें विधानसभाओं का कार्यकाल कैसे एडजस्ट किया जाएगा, इसे लेकर भी एक प्रक्रिया अपनानी है जो विधायिका का काम है, और इसके लिए प्रस्ताव लेकर कार्यपालिका आएगी और विधायिका इस पर विचार करेगी। संविधान संशोधन होने के बाद आयोग ने इस पर तमाम कई तरह के विकल्प सुझाए हैं कि इन तरह से, इन चरणों से गुजरकर और एक रूपता लाई जा सकती है सभी विधानसभाओं के कार्यकाल में, लोकसभा के कार्यकाल के साथ उसे, जिसे हम एडजस्टमेंट कहते हैं, वो किया जा सकता है। और इसके साथ ही ये भी कहा गया कि संविधान में संशोधन होने के बाद फिर निर्वाचन आयोग इस मामले में आगे कार्रवाई करेगा। निर्वाचन आयोग के सूत्रों का कहना है कि वो तो इस मामले में उसे कोई दिक्कत नहीं है, ये संवैधानिक और वैधानिक प्रक्रिया पूरी कर ली जाए तो निर्वाचन आयोग को उसके बाद ये तमाम होमवर्क होने के बाद आयोग के पास आए तो आयोग को इस मामले में किसी तरह की कोई व्यावहारिक या लॉजिस्टिक की कोई परेशानी नहीं है, आयोग इसे हैंडल करने में सक्षम है। फिलहाल अभी विधि आयोग अपनी रिपोर्ट दे दे, उसके बाद उस पर देखते हैं कि कार्यपालिका उसे व्यवस्था विधायिका के पास कब लेकर जाती है, संसद के सामने कब इसे लेकर जाते हैं और इस पर संसद का रुख क्या होता है। यानी एक लंबी और पेचीदा प्रक्रिया है जिससे गुजरने के बाद एक राष्ट्र एक चुनाव की अवधारणा को असली जामा, अमली जामा पहनाया जा सकता है। कैमरामैन जगन्नाथ के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, आज तक।